Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। तो आज की वीडियो का टॉपिक है LUNAR ECLIPSE, जो कि आप सभी को पता है 19 नवंबर 2021 को लगने वाला है। LUNAR ECLIPSE का मतलब होता है CHANDRA GREHEN. तो आज हम CHANDRA GREHEN के बारे में थोड़ा सा पढ़ने जा रहे हैं। वीडियो शॉर्ट होगी जो और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे सिर्फ। चलिए पढ़ते हैं LUNAR ECLIPSE के बारे में। LUNAR ECLIPSE कब अकर करता है और ये होता क्या है? It occurs when move moves between the earth shadow. कहने का मतलब क्या है यहाँ पर कि LUNAR ECLIPSE जो आपका CHANDRA GREHEN है वो होता कब है? फॉर एग्जांपल सी, ये आपका सन है, आपको पता है हमारी अर्थ सन के चक्कर लगाती है, राइट? और ये हमारा मून है जो अर्थ के चक्कर लगाता है। अर्थ थोड़ी सी बड़ी बना लीजिए, राइट? जो आपको पता है जो सन होता है वहाँ से रेज आती हैं और हमारी अर्थ की तरफ, जब ये रेज अर्थ की तरफ आती हैं और हमारा जो मून है वो इस साइड पड़ता है, घूम के इधर आ जाता है और अर्थ से जो है ये रेज मून की तरफ इस तरीके से रिफ्लेक्ट होके जाती हैं, तो इसे बोलते हैं LUNAR ECLIPSE. मतलब जब हमारी अर्थ सन और मून के बीच में आ जाती है तो सन की लाइट जो होती है वो मून तक नहीं पहुंच पाती, और अगर पहुंचती भी है तो रिफ्लेक्ट होके पहुंचती है, तो उसी को बोलते हैं हम LUNAR ECLIPSE, जिसकी वजह से हमें मून दिखाई नहीं देता। आप सभी को पता है मून की अपनी लाइट नहीं होती। जब सनलाइट मून के ऊपर पहुंचती है तो उसके एटमॉस्फेयर से रिफ्लेक्ट होके ही हम सबको मूनलाइट दिखती है। तो मून की अपनी लाइट कोई नहीं होती, वो होती है सिर्फ सन की लाइट जो कि रिफ्लेक्ट होके हमें मूनलाइट दिखती है, राइट? तो जब हमारे सन से मून के ऊपर लाइट ही नहीं पहुंचेगी तो उस टाइम में क्या होगा, हमें मून दिखाई नहीं पड़ता। और ये कब होता है, हमारे सन से मून की तरफ लाइट कब नहीं पहुंचती? जब हमारी अर्थ सन और मून के बीच में आ जाती है। इस फिनोमेना को बोलते हैं हम LUNAR ECLIPSE, right? This occurs only when sun, earth and moon are exactly और वेरी क्लोजली अलाइंड। कहने का मतलब ये है, ये तब अकर होता है जब ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में हो या बिल्कुल ही क्लोजली अलाइंड हो, इस तरीके से, राइट? तो ये LUNAR ECLIPSE तभी अकर करेगा। तो अब आपको ये याद रखना है, यहाँ पर क्या क्वेश्चन आ सकता है कि जो LUNAR ECLIPSE है वो कब अकर करता है? जब मून, जब आपकी अर्थ होती है वो मून और सन के बीच में आ जाती है। दूसरा कब अकर होता है? जब ये तीनों एक स्ट्रेट लाइन में होते हैं, सन, अर्थ एंड मून। तीसरा कब अकर होता है ये? Full moon, during the full moon ही ये फिनोमिना आपको दिखेगा LUNAR ECLIPSE का, राइट? और सोलर एक्लिप्स का फिनोमिना आपको दिखेगा कब? न्यू मून के टाइम पे। टाइम और लेंथ LUNAR ECLIPSE की डिपेंड करेगी मून की प्रॉक्सिमिटी आइदर नोड पे ऑफ इट्स ऑर्बिट। ये हम आगे पढ़ेंगे एक डायग्राम के थ्रू। और आगे पढ़ते हैं।
अब हमने देखा कि अभी जो मून LUNAR ECLIPSE हुआ था अराउंड अबाउट मार्च या अप्रैल में, तो वो था ब्लड मून। अब ये ब्लड मून क्या है, इसको हम पहले तो डेफिनेशन के साथ पढ़ेंगे, फिर इसको पढ़ेंगे हम एक डायग्राम के साथ। A totally eclipsed moon is sometimes called a blood moon for its reddish color. अब ब्लड मून का ये मतलब नहीं होता कि कुछ बुरा होने वाला है या फिर कोई एक्लिप्स लग गया और ब्लड क्यों दिखाई दे रहा है मून में, ला, लाल क्यों हो गया, जो कि पुरानी धार्मिक मानसिकता है। जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते या जिनको कम नॉलेज होती है वो डर जाते हैं, ये blood moon, what is this blood moon. तो ब्लड मून कुछ भी नहीं है, ये क्या होता है, एक टोटली एक्लिप्स्ड मून है, मतलब कि जब अर्थ पूरी तरीके से मून को घेर लेती है, मतलब अर्थ की शेडो पूरी तरीके से मून के ऊपर पड़ती है और हमें मून का पार्ट विजिबल नहीं होता, तो उस टाइम में होता है ब्लड मून। और ब्लड मून कब होता है, जब जो सनलाइट होती है वो अर्थ से स्कैटर होके, राइट, जो लाइट है वो स्कैटर होके मून की तरफ पहुंचती है। और स्कैटर कौन सी लाइट होती है आपकी, बाकी सारी स्कैटर होके, रेड लाइट ना स्कैटर होके सिर्फ रेड लाइट ही मून की तरफ आपकी पहुंचती है सन की, तो उस टाइम में ये हो जाता है ब्लड मून। ऑल राइट, तो आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर, which is caused by earth completely blocking the sun, direct sunlight from reaching the moon. दूसरा पॉइंट है, the only light reflected from the lunar surface has been reflected by earth atmosphere. तीसरा point, the light appears reddish for the same reason that as a sunset और द सनराइज। सेम रीज़न है कि अपीयर रेड क्यों होता है, जो कि हमारे सनसेट और सनराइज के टाइम में रीज़न होता है, जो कि है Rayleigh scattering of blue light. मतलब बाकी सारी लाइट जो होती है वो स्कैटर कर जाती हैं, सिर्फ जो आपकी रेड लाइट होती है वो स्कैटर नहीं करती है। एटमॉस्फेयर का कलर क्या है, ब्लू, राइट। अब इस ब्लू उसमें बाकी सारी लाइट्स मिल जाती हैं, सिर्फ रेड लाइट को छोड़ के, ये हो जाती है आपकी रिफ्लेक्ट। ठीक है, आगे चलते हैं और एक डायग्राम के थ्रू इसको समझते हैं कि किस तरीके से जो है हमारा LUNAR ECLIPSE लगता है। अब ये देखिए, ये है सन, यहाँ से सनलाइट गई, ये हमारी अर्थ है। जब मून अर्थ के अम्ब्रा रीजन में आ जाता है, अम्ब्रा मतलब जब बिल्कुल डार्क हो जाता है, तो उस टाइम में बोलते हैं TOTAL LUNAR ECLIPSE. और जब वो पेनम्ब्रा रीजन में आता है तो उसको बोलेंगे हम PARTIAL LUNAR ECLIPSE. अब ये देख सकते हैं आप, ये आप जब अर्थ जो है यहाँ से स्कैटर होके गई लाइट, ठीक है, अर्थ की शेडो जो है ये पड़ रही है यहाँ तक, ये अर्थ की शेडो है जो डार्क कलर की है। अब आप देख सकते हैं जब शेडो पूरे मून पे पड़ती है, पूरे मून के ऊपर पड़ती है, तो it is known as umbra region. Umbra मतलब पूरा डार्क रीजन, और इस टाइम पे होता है आपका फुल मून इक्लिप्स, ठीक है, फुल LUNAR ECLIPSE. और जब आपका मून जो इस अर्थ के पेनम्ब्रा रीजन में होता है, पेनम्ब्रा मतलब जहाँ पर लाइट कम होती है, मतलब आधी लाइट और आधी डार्कनेस होती है, that is your penumbra region, this is your penumbra region, ठीक है। जब शेडो पूरी तरीके से मून पे नहीं पड़ती तो उसको बोलते हैं पेनम्ब्रा रीजन। इस टाइम पे कौन सा इक्लिप्स लगता है? इस टाइम पे लगता है आपका PARTIAL LUNAR ECLIPSE. ये आपको मैंने पहले भी समझाया था। क्या होता है, अर्थ आपकी रिवॉल्व करती है सन के अराउंड, राइट। अर्थ इस तरीके से रिवॉल्व करेगी एक सर्कुलर ऑर्बिट में, इलिप्टिकल ऑर्बिट में, लाइक दिस। इसी तरीके से जो मून है ये भी अर्थ के चक्कर लगाता है, राइट, इस तरीके से अर्थ के चक्कर लगाता है। जब अर्थ यहाँ पर इस पोजीशन में होती है सन के, और मून जब अर्थ के चक्कर लगा रहा होता है इस तरीके से, और जब वो यहाँ पर पहुँचता है तो इक्लिप्स की एक कंडीशन बनती है, मतलब तीनों एक स्ट्रेट लाइन में हो या फिर पार्शियल स्ट्रेट लाइन, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इन तीनों केसेस में ही बनता है आपका LUNAR ECLIPSE. आई होप आपको समझ में आया होगा कब LUNAR ECLIPSE होता है, on the full moon day. ये होगा भी तब जब होगा आपका फुल मून। चलिए आगे चलते हैं। Graphical representation, why blood moons are red. Blood moons red क्यों होते हैं? अब आप ये देख सकते हैं, ये जो ब्लू लाइट है it is scattered by the earth atmosphere. Earth के एटमॉस्फेयर से हमारी ब्लू लाइट स्कैटर होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमें स्काई ब्लू नज़र आता है, राइट, स्काई ब्लू नज़र आएगा। जब अर्थ की जो सन रेज हैं वो अर्थ पे पड़ेंगी तो क्या होगा, जो बाकी सारी लाइट हैं वो इस एटमॉस्फेयर में स्कैटर कर जाएंगी। आपको भी पता है एक लाइट किस चीज़ से बनती है, VIBGYOR, Y V I B G Y O R. VIBGYOR क्या है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ये सारी लाइटें जो हैं वो तो हो जाती हैं यहाँ पर स्कैटर, ठीक है, इस एटमॉस्फेयर में अर्थ के। रेड लाइट जो होती है वो स्कैटर ना होके यहाँ पहुँच के रिफ्रैक्ट हो जाती है, रिफ्लेक्ट नहीं रिफ्रैक्ट, ठीक है, ये हो जाती है रिफ्रैक्ट और पास करती है एटमॉस्फेयर एंड फिर पहुंचती है ये मून तक। इसकी वजह से ही हम बोलते हैं कि ये मून जो है क्या, कौन सा मून है, ब्लड मून, ठीक है, क्योंकि रेड लाइट रिफ्रैक्ट होके यहाँ तक पहुंचती है आपकी, और बाकी सारी लाइटें जो होती हैं वो क्या हो जाती हैं, स्कैटर हो जाती हैं अर्थ के एटमॉस्फेयर में। I hope आपको समझ में आया होगा कि रेड मून कैसे हो जाता है, ये आप डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं। आगे चलते हैं।
ये इस साल जो LUNAR ECLIPSE लगने जा रहा है जो कि नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को है, वो 580 ईयर्स के बाद लगने जा रहा है। ऐसा फिनोमिना हो रहा है 580 ईयर्स के बाद। Will be visible from parts of north east India. मैंने बाकी देशों का डिस्कस नहीं किया है, बस यहाँ का बताया है कि यहाँ पर कहाँ कहाँ से विजिबल होगा। नॉर्थ ईस्ट में बेसिकली ये जो अरुणाचल और सिक्किम में का एरिया है, यहाँ से विजिबल होगा आपका। जैसे ही मून जो है निकलेगा तभी उस पर ग्रहण लग जाएगा, इक्लिप्स हो जाएगा। तो it will be visible from the parts of north east India. Fifteenth century में जा पहली बार, सॉरी फिफ्टीन सेंचुरी में, इससे पहले फिफ्टीन सेंचुरी में ये लगा था चंद्र ग्रहण, और उसके बाद जाके अब लग रहा है जो कि है eighteen February fourteen forty, right. I am sorry, last time जो लगा था वो लगा था आपका एटीन फरवरी 1440, मतलब फिफ्टींथ सेंचुरी में लगा था ये चंद्र चंद्र ग्रहण, और अब जाके ये कल लग रहा है जो कि है नाइनटीन्थ, राइट। स्टार्ट कब होगा ये? 12:48 पीएम से लेकर 4:17 पीएम तक ये चलेगा। तो आप ये देख सकते हैं कितना बड़ा ये इसका ड्यूरेशन है। ये सदी का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण है। सबसे इसका टाइमिंग्स क्या है? Three hours twenty eight minutes and twenty four second. Usually जो चंद्र ग्रहण लगते हैं वो दो घंटे से ज़्यादा नहीं लगते हैं कभी भी, पर इस साल जो लग रहा है चंद्र ग्रहण वो तीन घंटे twenty eight minutes thirty four twenty four seconds का लग रहा है, और ये लॉन्गेस्ट है फाइव एट्टी ईयर्स में। Similar phenomena will be witnessed on, अगली बार ये कब लगेगा? Eighth of February two double six nine. ठीक है, ये आपको याद रखना है कि इस बार का जो चंद्र ग्रहण है ये सबसे बड़ा है, फाइव एटी ईयर्स के बाद ये ऐसा योग बना है। दूसरा कि ये सबसे पहली बार, ये पहले कब लगा था इससे? एटीन फरवरी 1440, उसके बाद ये लग रहा है 19th NOVEMBER 2021, और अब ये लगेगा एटीन फेब्र एट्थ फरवरी टू डबल सिक्स नाइन, ठीक है, टू सिक्स सिक्स नाइन को। आगे चलते हैं और LUNAR ECLIPSE के बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। ट्रेडिशनल बिलीफ्स कहती हैं आपकी कि जो LUNAR ECLIPSE है इसको हमें नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए, नेकेड आइज से नहीं देखना चाहिए। बस साइंटिस्ट ने इसको आ, वो कर दिया है खारिज कि ऐसा कुछ नहीं है, हम इसको it is safe to view the moon from the naked eyes. Why? Because वो साइंटिस्ट बोलते हैं कि मून की कोई अपनी लाइट नहीं होती, जिसकी वजह से it is very safe to view moon from the naked eyes. Strong UV rays, अब होता क्या है पुराने ज़माने में और अभी भी कहते हैं कि हमें बाहर नहीं निकलना चाहिए जब जो है LUNAR ECLIPSE हो, प्रेग्नेंट वुमेन को घर में ही रहना चाहिए, बेबी के लिए अच्छा नहीं होता। जो भी पुराना खाना बना होता है, जो भी पानी होता है, हम उसको फेंक देते हैं और नया पानी भरते हैं, अगले दिन खाने को फेंक देते हैं। अब ऐसा क्यों करते हैं हम ऐसा? और बर्ड्स जो होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, इस टाइम पे बर्ड्स बिल्कुल शांत हो जाते हैं, इंसेक्ट्स का शांत हो जाते हैं, तो वो क्यों होता है वो हम डिस्कस करते हैं कि इसके पीछे का साइंटिफिक रीज़न क्या है। साइंटिफिक रीज़न ये होता है कि आपको भी पता है कि जो सन है उससे यूवी रेज आती हैं, ठीक है, अर्थ पे यूवी रेज आएंगी तो जो हमारी ओजोन लेयर है वहाँ से यूवी रेज फिल्टर होके फिर आती हैं हमारे एटमॉस्फेयर पे। अगर डायरेक्ट यूवी रेज आने लग जाएंगी तो पता नहीं कितने स्किन कैंसर हो जाएंगे, कितना कुछ हो जाएगा। जब ओजोन लेयर में होल होना शुरू हुआ था, राइट, जब होल हुआ था तो डायरेक्ट यूवी रेज अर्थ के एटमॉस्फेयर पे आती थी, जिसकी वजह से बहुत सारी स्किन डिसीज़ हो जाती थी, ग्लोबल वार्मिंग हो गई और ये सब होता था। अभी वो जो होल है वो कवर हो चुका है इस लॉकडाउन में, ये सभी को पता है। तो अब क्या है, जब ये यूवी रेज हमारी क्या करती हैं, अर्थ पे आती हैं और अर्थ से स्कैटर होके हमारी क्या करती है, मून की मून की तरफ से स्कैटर होके वापस आती हैं, तो होता क्या है कि इस फिनोमिना में अर्थ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में गंदी रेज़ होती हैं, यूवी रेज़ होती हैं, बहुत ही गंदी रेज़ होती हैं, जिसकी वजह से सब मना करते हैं कि जो कुक्ड फूड है वो अनसेफ हो जाता है कंज्यूम करने के लिए because of this UV rays. Drinking water जो है, ऊपर पानी की टंकी होती हैं, उसमें भी जो रेज़ होती हैं वो यूवी रेज़ आती हैं, जिसकी वजह से पानी, पीने का पानी ख़राब हो जाता है। प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, फीटस के लिए, बेबी के लिए ये रेज़ अच्छी नहीं मानी जाती, पर कई ट्रेडिशनल बिलीफ्स में कहते हैं कि अगर इस टाइम पे कंसीव किया जाए तो ये बहुत ही अच्छा टाइम माना जाता है। जो LUNAR ECLIPSE होता है, कहते हैं इस टाइम में कंसीव करना बहुत ही अच्छा होता है। बट कई जगह ये बोलते हैं कि बेबी को और प्रेग्नेंट वुमेन के लिए हार्मफुल होती हैं ये वाली रेज़, तो बाहर नहीं निकलना चाहिए। साइंटिफिक रीज़न ये है। दूसरा कि इसमें क्या प्रॉब्लम होती है, जब गंदी रेज़ आएंगी तो गंदी रेज़ की वजह से कफ दोष इम्बैलेंस हो जाता है। कफ दोष इम्बैलेंस का मतलब होता है हमें स्किन प्रॉब्लम्स होने का ज़्यादा खतरा रहता है, जिसकी वजह से कहते हैं हमें बाहर नहीं निकलना चाहिए। कफ दोष और भी चीज़ें कंट्रोल करता है, जैसे कि आपकी muscle growth, immune function, stability, ये सब चीज़ें, तो इस सब चीज़ों में भी प्रॉब्लम होती है। दूसरा, मून जो होता है वो आपको इमोशनल बैलेंस को कंट्रोल करता है, आपकी इमोशंस को, तो इस टाइम में आपकी इमोशनल इंस्टेबिलिटी भी थोड़ी सी आपको देखने को मिलेगी। दूसरा, जो आपकी स्लीपिंग हैबिट्स हैं, ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि ये जो स्लीपिंग हैबिट है हमारी, जो हमारी स्लीप है वो भी थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है इस इक्लिप्स की वजह से, राइट। थर्टी थ्री परसेंट लोग कहते हैं, थर्टी थ्री परसेंट जो हमारी स्लीप है वो जो होती है डिस्टर्ब हो जाती है because of this lunar eclipse. According to the studies it affects birds and insects also. Birds और इंसेक्ट्स को भी इफ़ेक्ट करता है। कैसे? उनके अंदर ये जो मेलाटोनिन और कॉर्टिस कॉर्टिकोस्टेरॉन ये हार्मोन होता है, ये डिसअपियर हो जाता है on full moon day in the birds. तो आपको ये याद रखना है, यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा हार्मोन है जो बर्ड्स में डिसअपियर हो जाता है फुल मून के टाइम पे, तो इट इज़ मेलाटोनिन और corticosterone. All right, so this is all for today. I hope video अच्छी लगी होगी। जो समझ में नहीं आया वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या फिर पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। Till then take care all of you. And कल जो है फुल मून है आपका प्लस एक्लिप्स है, तो सभी को अपना ध्यान रखना है बहुत ही अच्छे से। All right, take care.